नमस्कार, मैं सुमंत कश्यप ASTRO-VASTU कंसल्टेंट अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। आज के इस वीडियो में मैं प्रैक्टिकल एक केस दिखाऊंगा, मैं अपना ही दिखाऊंगा। ये जो मैप आपके सामने है ये मेरे घर का है, इसमें मैं रहता हूँ। कैसे वास्तु, ASTRO-VASTU और 45 एनर्जी फील्ड जो वास्तु में 45 देवता होते हैं उनके थ्रू जीवन में परिवर्तन लाया जा सकता है और कुंडली में जो योग हैं उनका मैक्सिमम बेनिफिट हम ले सकते हैं। इसके लिए मैं आपको अपनी कुंडली दिखाऊंगा, चूँकि ASTRO-VASTU भी मैंने कहा और जो 45 देवता होते हैं वास्तु के, ये भी कुंडली से ही जुड़े होते हैं, तो कुंडली आवश्यक है। यहाँ आपके सामने मेरी कुंडली है, लग्न कुंडली है, सिंह लग्न की कुंडली है। जब मैं परेशान था, लगभग शुक्र की जो मेरी महादशा चालू हुई 2009 के लास्ट में, तो और 14-15 तक समस्याएं काफ़ी ज़्यादा रहीं। और आप देखेंगे इस लग्न कुंडली में तो सूर्य छठे घर में है, राहु भी है, शुक्र भी है, शनि और मंगल आपको पांचवें घर में मिलेंगे। किसी ज्योतिषी ने, और चंद्र 8 नंबर राशि में नीच का है। जब मैंने स्टार्ट किया तो देखिए मैंने चंद्र का भी स्टोन मोती पहना हुआ है और मैंने बुध भी पहना हुआ है। और जो ज्योतिषियों के पास मैं गया था उनके अनुसार ये सारे मारक और बाधक थे। पता नहीं क्या क्या विस्फोटक योग और सूर्य ग्रहण दोष और ये चंद्र नीच का काल सर्प दोष, कई सारे दोष बताए, कई उपाय कराए, लेकिन इससे हुआ कुछ नहीं। और वास्तविक रूप में आप ये समझिए तो एस्ट्रोलॉजी में जो ये ग्रह जहाँ हैं, आप कुछ भी कर लें, इनके पोजीशन बदलने वाले नहीं हैं। पहला तो अब आपके मन में आएगा बदलेगा नहीं तो फिर रेमेडीज़ क्या करता है, वो मैं बता रहा हूँ अभी। फिर अब आइए केपी सेक्शन में आपको दिखा दूँ। केपी के थ्रू ये केपी कुंडली हो गई, यहाँ पे ये आपके सामने कस्पल चार्ट हो गया, सभी भावों के सब लॉर्ड यहाँ आपको मिल जाएंगे। साथ ही ये सिग्निफिकेटर टेबल है, फिर ये भी टेबल है लेवल 1 लेवल 2 का, फिर ये नाड़ी सिग्निफिकेटर्स है, ये भी टेबल्स कुछ देर आपके सामने ही रख रहा हूँ, आप देख लें, बाद में आप मिला भी लेंगे जिनको चेक करना होगा। यहाँ से भी आप ग्रहों के हिसाब से देख लें। और बात हम धन की करेंगे तो सिर्फ बुध में 2 4 11, जिसमें 2 और 11 धन का है, धन के लिए 2 6 11 3 महत्वपूर्ण नंबर होते हैं। तो एक साथ आप देखेंगे तो सिर्फ इसी में बुध में ही मिलेगा, वो भी प्लेनेट लेवल पे। प्लेनेट लेवल वीक होता है इस कारण, यानी स्ट्रांगली ये नहीं है। चंद्र में आया है नक्षत्र के रूप में, बाकी यहाँ केतु में आया हुआ है। केतु की दशा मेरी अच्छी गई, लेकिन जब केतु के बाद शुक्र स्टार्ट हुआ, यहाँ ये भी आप दशा भी देख लीजिए, शुक्र की दशा स्टार्ट हुई 8/11/2009 तक केतु था, उसके बाद शुक्र स्टार्ट हुआ। अभी जब आप देखेंगे तो शुक्र में गुरु है, जो 8/9/2022 अगले साल 22 तक रहेगा।
तो मैंने किया क्या? सबसे पहले मैंने ये जो मेरे मैप आपके सामने है, मैंने काम किया वास्तु पे। वास्तु पे कैसे? यहाँ आप देखेंगे ये एक यहाँ पे बेडरूम है, फिर यहाँ भी ये भी बेडरूम है, यहाँ बेड है या यहाँ बेड है। जब तक मैं वास्तु नहीं जानता था, यानी ये बात लगभग 2015 की है, तो मेरा बेड यहाँ था, मैं यहाँ पे सोता था। और वास्तु सीखने के बाद जो मैंने अप्लाई किया कि यदि ये काम करता है तो मुझ पे करना चाहिए, और यही जो कॉन्फिडेंस मैंने अपने आप में जो डेवलप किया इन सभी विद्याओं के थ्रू, मैं मनी बैक गारंटी पर इसलिए ही काम करता हूँ कि यदि मैं इन विद्याओं के थ्रू अपने लिए पैसा जनरेट कर सकता हूँ, अपने लिए मैं फेवरेबल सर्कमस्टेंसेस ला सकता हूँ, तो फिर मैं दूसरे के लिए भी कर सकता हूँ। तो जैसे ही मैंने यहाँ से अपना बेडरूम यहाँ शिफ्ट किया, मेरी आधी समस्या ख़त्म हो गई बेडरूम को शिफ्ट करने का। अब बेडरूम यहाँ दो ही हैं, एक ये और एक ये, तो ये शिफ्ट करने का मेरे पास ऑप्शन था। और कुंडली के हिसाब से, वास्तु के अनुसार भी ये दक्षिण दिशा में जा रहा है, ये बेड अच्छा है, और कुंडली के हिसाब से भी मेरी कुंडली के छठे भाव को ये बता रहा है। छठा भाव पैसे का है, जो मेरी कुंडली में बहुत कम है, तो मैंने इसको भी ले लिया, वास्तु ASTRO-VASTU के भी मैंने यहाँ जोड़ लिया। साथ ही साथ आप जब देखेंगे यहाँ तो मेरा kitchen W N W west north west zone में है, जो सही नहीं है, इसको हम बदल नहीं सकते, तो फिर इसका मैंने रेमेडी किया, किचन सही हुआ। किचन से क्या प्रॉब्लम थी कि चूँकि किचन ये डिप्रेशन के जोन में है, जो खाना बनेगा वैसा ही मूड वैसा ही मोटिव रहेगा, कुछ भी खाना बन जाए, कैसा भी पकवान बन जाए, एक डिप्रेशन वाली फीलिंग और एक निगेटिविटी हमेशा मौजूद रहेगी, क्योंकि खाना से ही सब कुछ है। तो ये इसको मैंने चेंज किया। फिर यहाँ आप टॉयलेट देखेंगे, वेस्ट साउथ वेस्ट जोन में आ रहा है टॉयलेट, डब्ल्यू सी जो टॉयलेट की सीट है, ये क्या है, ये सेविंग्स का है, एक रुपया नहीं बचने देगा। और वास्तविक स्थिति यही थी, एक रुपये भी नहीं बचते थे, सेविंग्स के नाम पे जीरो, क्या मैं माइनस में था, तो इसको मैंने सही किया। स्नान घर यहाँ आप देखेंगे तो स्नान घर ये वेस्ट साउथ वेस्ट और कुछ हिस्सा यहाँ पे साउथ वेस्ट का भी आ रहा है, जो अर्थ का है। तो अर्थ में जब पानी आता है तो दलदल वाली स्थिति हो जाती है, फंसने वाली स्थिति हो जाती है। फिर इसको मैंने रेमेडियल मेजर्स की इसको सही किया। स्नान घर को तो चूँकि हम शिफ्ट कर नहीं सकते हैं, तो ये जो बेसिक बैलेंसिंग थी फाइव एलिमेंट के थ्रू, वो मैंने किया। जिस जोन में जो कलर्स होने चाहिए उसके अनुसार जो ऑब्जेक्ट्स होने चाहिए वो सारे मैंने किए। और वो करने के बाद फिर मैंने एनर्जी वास्तु अप्लाई किया पूरे घर का एटमॉस्फेयर पॉजिटिव रखने के लिए।
तो ये फर्स्ट स्टेप में जैसे मैंने वास्तु का किया, निगेटिविटी ख़त्म हो गई। दूसरा मैंने क्या किया, अपनी कुंडली के अकॉर्डिंग जो ASTRO-VASTU आता है, अभी हम 45 एनर्जी फील्ड की बात नहीं कर रहे हैं, ASTRO-VASTU की बात कर रहे हैं। इस ASTRO-VASTU के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ जो एन एन डब्ल्यू है, इस एन एन डब्ल्यू वाले हिस्से में मैंने एक ग्लोब रखा अपॉर्चुनिटी के लिए। अब यहाँ आप ये भूल जाइए कि नॉर्थ अपॉर्चुनिटी देता है, मैं ASTRO-VASTU अपनी कुंडली के अकॉर्डिंग बात कर रहा हूँ। चूँकि ये गैलरी है, खाली जगह है, यहाँ मैंने ग्लोब रखा है। ग्लोब के साथ साथ मैंने यहाँ पे अपनी एक जो मेरा विजिटिंग कार्ड होता है उसको भी मैंने यहाँ रखा है। यहाँ जो एन एन ई है, यहाँ मैंने अपना विश लिस्ट लगाया है, जो मेरी इच्छा पूर्ति का, जो मेरी अपने विशेष होती हैं उसका एक लिस्ट है, उसको मैंने यहाँ पे रखा है एन एन ई में। एन एन ई में ही मैंने अपने ग्यारहवें भाव को एक्टिवेट करने के लिए गुड़, जो मिठा, उस गुण को मैंने यहाँ पे रखा हुआ है। साथ ही साथ यहाँ ईस्ट में मैंने इस जगह पे एक टेबल भी मेरा यहाँ पे ईस्ट से लेके ई एस सी में ऐसे एक बड़ा सा टेबल है, जो यहाँ चूँकि बाद में टेबल आया मैं बनने के बाद इसलिए इसमें मेंशन नहीं है। तो यहाँ मैंने अशोका पिलर, अशोक स्तंभ की जो लकड़ी वाली आती है वो अशोक स्तंभ मैंने यहाँ रखा हुआ है। और भी छोटे-छोटे दो तीन चेंजेस किए हैं मैंने, जो मैंने अपने कुंडली के अकॉर्डिंग ASTRO-VASTU के आधार पे किया है। यहाँ पे ये वेस्ट में जो स्टोर रूम है, यहाँ पे एक काले रंग का एक डब्बा मिलेगा जो शनि के लिए मैंने यहाँ पे रखा हुआ है। एक बड़ा सा लगभग तीन फीट उसकी हाइट होगी, वो एक गोल में वो एक डब्बा है, उसको मैंने यहाँ रखा हुआ है। तो ये अब तक की प्लानिंग आपने देखा वास्तु के अकॉर्डिंग और ASTRO-VASTU के अकॉर्डिंग। अब आती है 45 एनर्जी फील्ड। 45 एनर्जी फील्ड का मैंने क्या उपयोग किया, चूँकि मेरी कुंडली में धन के योग नहीं है, बहुत ही कम है, तो धन जनरेट होगा कैसे। और जो लोग मेरे व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप में हैं उनको पता होगा, मैंने कुंडली देखना दो सौ एक रुपये से स्टार्ट किया था और दो सौ आज मैं थर्टी वन हंड्रेड लेता हूँ, मिनिमम चार्ज है। ASTRO-VASTU कंसल्टेशन का छः हज़ार रुपये लेता हूँ। मेरे कोर्सेज, जो भी कोर्स हैं, जो प्रेडिक्टिव कोर्स है, जो ग्रुप में होता है, वो थर्टी टू थाउजेंड का है। बाकी वन टू वन जो भी आप कोर्स करेंगे सभी कोर्स पचास हज़ार के हैं। वास्तु के कोर्स पचास हज़ार, ASTRO-VASTU पचास हज़ार, प्रेडिक्टिव पचास हज़ार, forty five energy field four, ये पैंतालीस देवताओं का जो कोर्स है ये फोर्टी वन थाउजेंड यानी इकतालीस हज़ार का है।
तो ये सारे कोर्सेज जो हैं और मेरे अपने जो एक ब्रांड बिल्डिंग हो रही है वो कम्प्लीटली डिपेंड है 45 एनर्जी फील्ड पे। तो उसके थ्रू मैंने इस वास्तु में अपने कुंडली के महादशा, अंतर्दशा और जो धन वाले भाव हैं उसके अकॉर्डिंग देवताओं को एक्टिवेट किया है। उनकी पोजीशन यहाँ इसमें लोकेट नहीं है, लेकिन एक देवता की पोजीशन यहाँ आपको मिलेगी, एक यहाँ है और तीन इधर मिलेंगे आपको। ये तीन यहाँ से लेके और यहाँ के बीच में है। इन देवताओं को मैंने एक्टिवेट किया है। इसके थ्रू ब्रांडिंग बढ़ती है और काम आपका स्केल अप होता है। अब यहाँ मैं एक बात ये क्लियर कर दूँ कि यदि मान लेते हैं हम इस लेवल पे काम नहीं करते, हमने जो यहाँ पे एन एन ई में विश लिस्ट लगाया था या फिर एलेवेंथ हाउस को एक्टिवेट करने के लिए मैंने यहाँ गुण रखा था, फिर यहाँ जो मैंने एन एन डब्ल्यू में मैंने रखा हुआ है अपने अपॉर्चुनिटी के लिए, मनी एंड अपॉर्चुनिटी के लिए, तो क्या मैं उसको, इसको भी नहीं रखता, ये टॉयलेट का मैं नहीं करता रेमेडी, सीधा 45 एनर्जी फील्ड का ही कर देता, तो क्या मुझे रिज़ल्ट मिल जाती? एक प्रोसेस होता है, उसको समझिए। जब तक वास्तु अनबैलेंस रहेगा, इस वास्तु के परिवेश में ASTRO-VASTU काम नहीं करेगा। यानी ASTRO-VASTU के लिए आपको वास्तु को सही करना होगा, फिर वास्तु के रिजल्ट आपको मिलेंगे, फिर जो ASTRO-VASTU आप करेंगे उसके रिजल्ट मिलेंगे। जो 45 देवता होते हैं 45 एनर्जी फील्ड, इसमें आपको सभी 45 देवता आपको दिखेंगे। ये यहाँ पे सोम है, मृग है, अदिति है, दिति है, ईसा है, पर्जन्य है, जयंत है, ये सारे ये चक्र हैं। इसमें आपको दिखेगा, कहीं नहीं दिख रहा वैसे मैं रख देता हूँ, अब आपको दिख जाएगा पूरे 45 इसमें ये देवता हैं। तो ये देवता क्या करते हैं? ये देवता आपकी कुंडली के अकॉर्डिंग, चूँकि पूरे के पूरे 45 एनर्जी फील्ड की ज़रूरत किसी को नहीं होती, तो आपकी कुंडली के अकॉर्डिंग जिसकी ज़रूरत है उसको जब आप अपने वास्तु में एक्टिवेट करते हो तो जो कुंडली के योग हैं उनको ये स्केल अप करने का काम करते हैं। स्केल अप करने से मैं यहाँ पे आपको समझाऊं, कहीं आपको ये लग रहा हो कि ये काम एक्चुअल में करता कैसे है, स्केल अप का काम क्या है। स्केल अप के काम से यहाँ पे एक समझें आप, दो छः ग्यारह ये धन का है, लेकिन कितना धन बताता है ये कोई नहीं बता सकता, कोई भी एस्ट्रोलॉजर नहीं बता सकता। लेकिन ये तीनों एक साथ आएंगे तो धन देंगे। सपोज कीजिए आपकी कुंडली में इसमें से सिर्फ दो है या सिर्फ छः है, तो क्या होगा, धन की स्थिति कम हो जाएगी। तो ये जो वास्तु और ASTRO-VASTU है, वास्तु और ASTRO-VASTU, साथ में 45 एनर्जी फील्ड, जिनको 45 देवताज भी बोलते हैं, ये इसको स्केल अप कर देंगे। स्केल अप से जैसे अभी सिर्फ 6 नंबर मान लेते हैं, एज फॉर एग्जांपल आपको एक दिन के 100 रुपये देते हैं, तो ये पैसा तो चूंकि आना है, ये 100 को 1000 नहीं 10,000 में भी बदला जा सकता है। ये यही करते हैं। तो एक रेमेडियल मेजर्स की जहाँ तक हम बात कर रहे हैं, जीवन में परिवर्तन लाने की बात कर रहे हैं, तो उस स्थिति में वास्तु, ASTRO-VASTU और 45 एनर्जी फील्ड बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट देते हैं। ये वीडियो बनाने के पीछे उद्देश्य यही था कि बहुत से लोग ये पूछते हैं, उनका क्वेश्चन आता है मेरे वीडियोस देखने के बाद, या जो लोग मेरे उससे कोर्स भी करते हैं कि वास्तु का क्या यूज है, ASTRO-VASTU का क्या है, 45 एनर्जी फील्ड का क्या है। सबको आप अलग-अलग करके ना देखें, एक साथ एक कंप्लीट पैकेज है। कुंडली हम उसका प्रिडिक्टिव पार्ट करेंगे, जब प्रिडिक्शन उससे लेंगे क्या इसके पॉजिटिव पॉइंट्स हैं, क्या निगेटिव पॉइंट्स हैं, तो निगेटिव को बैलेंस करके पॉजिटिव को बढ़ाने का काम आपके वास्तु में, यानी जो आपका घर है, जो ऑफिस है, तो वास्तु के नियम, ASTRO-VASTU और 45 एनर्जी फील्ड के थ्रू हम उनको स्केल अप कर सकते हैं, किया जाता है और रिजल्ट भी मिलता है। यदि आप मुझसे कोर्स करना चाहते हैं या मुझसे कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो दोनों ही स्थितियों में आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। कोर्सेज मेरे प्रेडिक्टिव एस्ट्रोलॉजी का कोर्स ग्रुप में चलता है, जिसकी फ़ी बत्तीस हज़ार रुपये है वन टाइम, और यदि आपको अकेले करना है सिंगल तो पचास हज़ार रुपये है। बाकी ADVANCE ASTRO-VASTU course का फ़ी भी पचास हज़ार रुपये है। वास्तु कोर्स का फ़ी भी पचास हज़ार रुपये है। वास्तु से रिलेटेड एक वीडियो मैंने बनाया है जो आपको मिल जाएगा मेरे यूट्यूब चैनल पे ही। और 45 एनर्जी फील्ड जो एस्ट्रो पे ही आधारित है, जो अभी मैंने आपको चक्र दिखाया था, ये जो चक्र है 45 देवताओं का, तो इस कोर्स की फ़ी 41,000 है। सभी कोर्सेज में मैं प्रैक्टिस सपोर्ट देता हूँ। और एक बात कहूँगा, आप कहीं से भी कोर्स करें, कोई भी कोर्स करें, तो जहाँ से भी करें आप प्रैक्टिस सपोर्ट अवश्य लें, क्योंकि प्रैक्टिस सपोर्ट के बिना आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ पाएगा कोर्स करने का। सिर्फ कोर्स करेंगे थ्योरेटिकल नॉलेज रहेगा, जब आप केस सॉल्व करेंगे तो आपको प्रैक्टिकल नॉलेज मिलेगी। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा ये प्रैक्टिकल नॉलेज। बने रहिए, मिलते हैं कुछ और वीडियोस।